असलाम लेकों मैं यूटूब गाइस कैसे आप सब उमीद करती हूँ ठीक होंगे खेरियत से होंगे मज़े में होंगे विल्कम बैक तो मैं चैनल जूनी किचन एंड व्लॉग्स जी गाइस व्लॉग मेरा अप्लोड करने मुझे तो असा टाइम लग गया और जो जो वीडियो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ यह तक्रीब एक अफ़ता पहले की है जब स्कूल से अनौंसमेंट आया था कि अब बच्चों की स्टेशनियर वगर स्कूल में सब्मेट करा ह चीजें और आज है तकरीबर फ्राइडे का दिन तो लेकिन है कि साटेडे वल दिन अनौंसमेंट हो गया था कि स्कूल थोड़ी देर के लिए बंद हो गया है मौसम देखे बहुत अच्छा हो रहा था हम लोग भाहर निकले तो मतलब जो दिल बाग बाग हो गया था हमारा तो बहुत मौज़े का मौसम हो गया था अधर वासम चेंज हो रहा था लेकिन बारिश होई है तो मतलब अच्छा लग रहा था और ऐसे गर्द चमक के साथ हो रहे था कि मतलब मज़ा यहां गया बहुत बच्छों की बुक्स लेने के लिए और आज में बात आप से कहना चा लेकिन आप वीडियो रिकॉर्ड करना उसमें एडिटिंग करना और अपलोड करना तो यह बहुत डिफिकल्ट काम होता है बरहल जब तक हमत हैं लगे हैं आगे कला चाने तो यह कि मुझे नहीं समझाते कि वह कौन सी माय होती है जो बच्छों को निग्लैक करके तो यूट बच्चों के साथ कुप्रोमाइज नहीं कर सकती तो मैं कुछ भी हो सकता है बहरल यह बात की बात है तो यह कि मैं यहां पर आई हूँ जी बच्चों को उनकी स्टेशनरी दाने के लिए और स्टेशनरी सिर्फ हमने लेनी है जोरान के और आप देखें कि कॉविट की वज़ और लिखें दी है वह हमें सब्मिट कराएं तो यहां पर जस्ट हम लोग ही हैं जो स्टेशनरी जो सब्मिट करवाने के लिए हैं अदरवाइस जो है कोई भी स्कूल जिन में किसी में भी फाइनल एक्जैम सही होएं सिवाई दी प्रेप के तो बहरल जी हर स्कूल का अपन वह घ्चास में बहुत अइक सब्सक्राएं तो यहां पर हमाएं जी किस्ट苗 इंपनी सरी हैं प्री प्रैप की सोरी प्रैप की प्रैप जूनियर में वह चला गया खैर म शैलाथ से तो उसकी है मैं अढ़ना से अनक्गों के बहुत अच्छी होती हैं एक स्ट्रेशनरी में और बलके मैंने यहां से एक आर्प के फ्रेंड का भी किफ्ट लिया था उसकी बर्डे थी उसके दो उसकी तो वह ब्लॉग आपकी साथ जरू शेयर करूंगी तो यह कि हम यहां पर बच्चे तो बस यह से जगर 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 ज़िया आएंगे और यह कि फिर हम यहां से स्टेशरी में कि बच्चों से मास्क भी मंगवाए गए हैं बरहल जी अब हम जाएंगे यहां पर बिल बन वारी हूं बिल भी शेयर करूंगी कि एक आम बंदा जो है वो अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में कैसे बढ़ाए मुझे समझ नहीं आता कि हम लोग बच्चो की फीज छे साथ हाजार पर फीज देते हैं बाकि स्टेशनरी बॉक्स यूनिफॉर्म और जूते और ये बैक और ये लांच बॉक्स वाटर बॉटर सब को छोड़ के तो एक आम आदमी और जो यह स्कूल हैं बहुत कहें कि बहुत ही अप क्लास या बहुत स्टैंडर्ड का स्कूल है तो वो नहीं है ये एक मिडल क्लास स्कूल है एक नॉर्मल स्कूल है और हम लोग तो अच्छा हम लोगा गुजार रहा है तो अच्छे स्कूल है बच्चों को डाला है जहां तक हम लोगा की पहुंच है लेकिन खरीब बंदा कहा जाए मेरी समझ से बाहर है हम सारिक के अभी अडमिशन नहीं हुआ दिसी स्कूल में क्योंकि जो है बाकी स्कूल अभी अडमिशन ओपन ही नहीं हुए लिए पारा है कैसा दो आज दो हैं कि रिएंगे पर अपनी नहीं नहीं हैं यहां पर बात है कि टीड़ हैना यहां पारा तो मैं तो सांसे बड़ा साइस लूंगी और आप या कि यह जो है व्लॉग एक हफ्ते पहले का नहीं लेकिन यह कि इसके अभी समान वैसे ही पड़ा है क्योंकि स्कूल हो चुके बंद तो यह वह शॉप के पर से मैंने का पहले पेट है चेक कर लें कि इसके वेस्ट आजे कि पूरी के नहीं तो यह वहां पर अपनी वेस्ट चेक कर आ रहा है तो देखते हैं कि अब इसको अब बारे सी तो मैंने का जब स्कूल कुलेंगे तो मैं पर तब साथ ही ले लूँगी बैग इसको रड़ी था तो मैं अपसे में ज़रूर शेयर करूंगी क्या रिटेल है यहां पर हम इसके वेस्ट ले रहे हूं यह वे एक पैकेट में तीन थी यह मैं ने लिलती इसके ड जी स्टेशी वगरा हमने सब कुछ ले लिया है अब होरी यह वापसी और लेकिन खाना तो मैंने बनाया हुआ था लेकिन हस्बेंट कहते हैं चलो कुछ आज मौसम अच्छा है कुछ चाई शेय पीते हैं पाइट से ना तो बच्चे तो कहते हमने बर्गर्स वगरा खाने त कई अभरा कोईटा का है कि मैंने बहुत साथ बात सुने वे थे कि बोट मत जय कि उते होती हो म измен होती है उनके पराठे बड़े मज़े क्योते हैं तो बस हम लोग कि लन बंद ग से चानक सही ही लीए तो इन्टक में पी चाही जाए तो शाथ ही कोईटा सूपर शान दार काफे था और में एक बिल्कूल मुरी रोड पे में रोड पे था तो जिसका मैंना सुनावाता के यहां का पराठा बहुत अच्छा है लेकिन इनकी चाए मुझे उतनी मजह कि निए लगी जितनी मुझे आम हमलाग होटल बगार में पीते हैं या किसी भी ढाबे बगार ऐसे पीते हैं तो यह कि इनका प्राठा अच्छा था, सौफ था और टेस्टी भी था, मीठा मीठा मज़े का लग रहा था लेकिन यह कि इनकी चाय मुझे को खास पसंदी है, लेकिन वोई बात है, डूपते को तिंके का सहारा के मौसम अच्छा था तो अच्छी दी तो यह कि हम लोगों यहां पर बस चाय शेय पी है, परोटर शेटा खाया है, बच्छों ने खाये हैं बर्गर्स, और फिर इसके बाद हम चले गए हैं घर जी घर आ चुके हैं और सुबा सैटेड़े का दिन था, स्टेशनी यह सैटेड़े को सब्मेट करानी थी और क्योंके वहाँ पर आपका एकफ़ देर रखा जाता है, जिसमें आप अपने बच्छों की स्टेशनी वर्द सब्मेट कराते हैं आपके बच्छों को कार्ड अलाओ किये जाते हैं, जो ड्राइवर उनको लेने के लिया आता है, विदाउट कार्ड इनको अंदर जो बच्छे को लेके जाने की परमिशन नहीं होती है तो ये की माशालला अच्छा बहुत अच्छा सिस्टेम है, ये मैं वहाँ पे स्टेशरी कोल ली हूँ, ये मास्क इनोंने मगवाए हैं, ये एक पैकेट इसमें हंडर्ड मास्क हैं और क्योंकि बच्चे यहां से अकसर पहन के जाते हैं, वहां पे स्कूल बें को चेंज भी कराते हैं ये यू-एच्छी यू की ग्लू है, बहुत अच्छी ग्लू है, आइधिंक ये साड़े 400 ये 500 की ग्लू है तो ये जो चीजे ले जाते हैं, बच्चों से सारा साल के लिए एक पूरे सेशन के लिए उनसे स्टेशन ले जाती है ये है जी, इनका क्ले है, ये डो समझ ले, ये इनकी पैंसिल्स है, अच्छा पैंसिल्स के आइधिंक दो या तीन पैकेट है हाँ यह तीन पाकेट है लेकिन यह जो stationery यूज़ कि जा रही है जा स्कूल में use कि जाती है घर जो हम अलग से stationery use करते हैं वो उसमें include नहीं होती है यह सारा समान स्कूल में जाएगा पूरे एक साल के लिए यह रेजर्स हैं रेजर की कौलिटी भी बहुत अच्छी होती है और आइधिंग एक रेजर कोई 11-12 रुपे का था मुझे एक्जेक्ट याद नहीं है बरहल यह मेरे ख्याल से कोई 20-30 रेजर्स थे और अब चोकि कोविट है कोविट में जो है ना बच्छों को घर पे पढ़ जाहर है बच्छों की घर पे भी इस्टेशरी यूज होती है यह इनका एक पेंट जो है ब्रॉश था और इनका यह पेंट वाल एक जोटा से पैक था और यह बहुत डिफरेंट सी शीट्स है यह बच्छों से जो है ना यह क्राफ्टिंग कराई जाती स्कूल प्रैक्टिस क अब तो बखायर बच्छों के स्कूल बंद हैं तो हमें बच्चे काम और माय जादा क्राफ्ट करती हैं और प्रोजेक्ट्स बनाती हैं तो यह समझ जाए कि यह हमारे प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए है तो अब देखेंगे साथ-साथ इंशाना हमके साथ शेयर करूंगे जो जो प्रोजेक्ट्स मिले हैं और अभी तक मेरे खाल में जो मेरे तक खोला नहीं है यह बच्चों की कुछ टॉइस के मेरे खाल में बिल है यह जब जाते हैं किसी स्टेशनी के दुकान पर किसी टॉइस के दुकान पर तो जो हम चीज देने के लिए जाते हैं वह भूल तो बरहल यह इसकी वेस्ट है और यह एक ही पैकेट में तीन वेस्ट है तो यह मुझे अच्छी कॉलिटी की लेकी थी और बहुत कन्विनेट भी थी थी यह चार सुर्पे का पूरा पैकेट था बरहल जहां से बिलो तो इतना ही पड़ता था मैंने का चलो इदूरी कम बकाओ यह इसका बैने स्कूल का उनिफॉर्म है यह शिर्ट है यह पैंट है और यह सॉक्स हैं हैंटकरचीप वो बोलते हैं लेकिन वह बस पड़ावाई पराने बच्चों का भी वैसी न्यू पड़े में तो यह बिल देखें जी तकरीब यह बिल एक हजार के करीब जो हैं और यह जो सारा स्कूल में जाएगा जिसमें इसकी बुक्स वगारा कुछ भी नहीं है यह इनके जो कटे इन लिये थे अपनों ब्रुकुल बिक कार टॉय लिये थी तो मैं उस टम बड़ी बिजी थी व्लॉगिंग में तो मैं नहीं नहीं देखा घरा कि मैंने उनकी जोना स समान जाएगा जी कल स्कूल और कुछ वो कुछ तोड़ा बहुत करेंगे वापिस क्योंकि बच्चों को हम घर भी पढ़ा रहें तो यह कुछ स्कूल में प्रोजेक्ट पर गारा जो होते हों घर भी बनवा रहें यह इसका स्कूल का बैग है यह मैंने कुछ टेम पहले ही ल लेकिन यह है कि हमें जोवड़ा बहुत पास पड़ता है तो दूर जाने से बितर है कि बन पास से ले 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 обычно जो तीन आपको रोल नज़र हारी है यह भी जो है रहे स्कूल में और यह मेरा आज साथ था व्लॉग और मुझे दौ में याद रखेगा इंशाना दोबारा किसी व्लॉग में किसी रिव्यू में किसी रेसिपी में मुलाकात होगी अपना बहुत ख्या रखेगा ओके जी टेक कियर लाफिसर रबाई